Class 7 chapter number 2 nutrition in animals part number 8। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि Ncert Rankers पर आपको ncert explanation पूरी तरह से मिलेगी। तो इस टॉपिक में हम लोग पढ़ने वाले हैं feeding and digestion in the amoeba. Amoeba क्या है? एक unicellular, amoeba is a microscopic single cell organism found in pond water. तो amoeba क्या है? एक amoeba एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। amoeba भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है और ये एक माइक्रोस्कोपिक है। माइक्रोस्कोपिक मतलब कि इसको हम लोग, ये सूक्ष्म जीव है, इसको हम लोग माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। बहुत स्मॉल होता है, बहुत छोटा होता है। ये सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होता है, ठीक है। टू टाइप्स के ऑर्गेनिज्म होते हैं, एक होता है सिंगल सेल और एक होता है मल्टी सेलुलर। तो ये सिंगल सेल होता है, ये एक ही सेल से मिलकर बना हुआ होता है। Amoeba has a cell membrane. Amoeba में क्या होता है? एक सेल मेम्ब्रेन होता है, जो आउटर कवरिंग होता है सेल का, उसको कहा जाता है cell membrane. A rounded dense nucleus, एक गोल सा राउंडेड और डेंस एक घना न्यूक्लियस होता है इसमें, और बबल लाइक वैक्यूल्स होता है, वैक्यूल्स होता है और इसमें साइटोप्लाज्मिक होता है। तो amoeba में क्या क्या है? तो सेल मेम्ब्रेन होता है, राउंडेड न्यू राउंडेड डेंस न्यूक्लियस होता है और many small bubbles like vacuoles होते हैं, बहुत छोटे छोटे वैक्यूल्स होते हैं। वैक्यूल्स का न्यूक्लियस क्या होता है? तो न्यूक्लियस कंट्रोल करने का काम करता है। न्यूक्लियस वो पार्ट होता है सेल का जो सेल को कोऑर्डिनेट करता है, कंट्रोल करता है। उसी तरह से जो वैक्यूल्स होता है, इसमें स्टोरेज करने का ये वैक्यूल्स जो होता है वो काम करता है, फूड स्टोरेज करता है। Amoeba constantly change their shape. अब जो amoeba होता है ना, उसका एक फिक्स शेप नहीं होता है। amoeba जो होता है वो अपना shape according to need, according to function के आधार पर वो बदलते रहता है। It pushes out one more finger projection is called pseudopod pseudopodia, false feet for movement of the capture of the food. तो यहाँ पर बहुत अच्छा बात लिखा हुआ है कि amoeba जो है वो अपना शेप हमेशा चेंज करते रहता है अपनी नीड के अनुसार। तो उसके पास एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है, ठीक है, प्रोजेक्शन फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे कि उसके पास तो पैर नहीं होता है। देखिए amoeba का फिगर जो है वो ऐसा है, तो क्या आपको इसके पास पैर दिख रहा है ऐसा? नहीं, पैर नहीं है इसके पास। उसके बाद फिर क्या इसके पास कोई माउथ है? नहीं, माउथ भी नहीं है। तो आखिर इसमें डाइजेशन होता कैसा है? तो हम लोग इसी टॉपिक को पढ़ रहे हैं। तो amoeba में क्या होता है, फॉल्स फीट होता है, सूडोपीडिया होता है, जो कि इसको फूड कैप्चर करने में मदद करता है। तो यहाँ पर ये amoeba का डायग्राम है। तो ये है न्यूक्लियस जो सेंटर में राउंड शेप का है। ये क्या है? सूडोपीडिया। इसका एक फॉल्स फीट होता है, ठीक है। फॉल्स मतलब कि वो फिट भी नहीं है लेकिन काम करता है फिट की तरह। और फूड पार्टिकल्स वो यहाँ से इंजे इंजेक्शन कर रहा है। फूड वैक्यूल्स हैं यहाँ पर, छोटे छोटे वैक्यूल्स हैं जो स्टोरेज कर रहे हैं। और यहाँ से amoeba में क्या हो रहा है? इजेशन हो रहा है, मतलब कि वो एक्सक्रिएट कर रहा है अपने बॉडी का वेस्टेज।
Amoeba feeds on microscopic organism. Amoeba जो होता है वो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म को फीड करता है, खाता है। When it sense the food it pushes out pseudopodia around the food particle and engulf it. और जब वो फूड फूड को सेंस कर लेता है कि यहाँ पे फूड है तो उसके बाद वो अपने सूडोपोडिया से अपने शेप को चेंज करते रहता है और उसके बाद वो फूड पार्टिकल को इंगल्फ कर देता है, मतलब कि निगल लेता है। The food becomes the trap in the food vacuole. जो फूड जब वो लेता है तो वो किसमें स्टोर होता है? फूड वैक्यूल्स में। Digestive juice is secreted into the food vacuoles. और फूड वैक्यूल्स में डाइजेस्टिव जूस अलग अलग प्रकार के होते हैं जो कि उसको डाइजेस्ट करने में मदद करते हैं। They act on the food and break down the simple substance. और ये फूड को सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देते हैं। Gradually the digested food is absorb digested food is absorb by the substance for growth, maintenance and multiplication, expelled out the vacuoles. और जो भी डाइजेस्टेड फूड, जो भी एब्जॉर्ब फूड है, उसको ग्रोथ में, मेंटेनेंस में, मल्टीप्लिकेशन करने में मदद कर, उसका यूज़ करते हैं। Undigested residue food is expelled out by the vacuoles. और जो भी अनडाइजेस्टेड मटेरियल है उसको एक्सक्रिएट कर देता है वैक्यूल्स के द्वारा। The basic process of digestion of the food and release energy is same in animal. तो अभी हम लोग क्या देख रहे हैं कि amoeba एनिमल्स की ही तरह फूड को इंजेशन करता है, इंजेशन करता है, उसको में डाइजेशन करता है, एब्जॉर्प्शन करता है, एसिमिलेशन करता है और उसके बाद इजेशन करता है, जो कि ह्यूमंस में भी होता है और अदर एनिमल्स में भी होता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि amoeba में भी जो डाइजेशन जो भी प्रोसेस हो रहा है वो एनिमल्स की ही जैसा हो रहा है। In later chapter you will learn about the transport. अब हम लोग बाद में पढ़ेंगे ट्रांसपोर्ट ऑफ द फूड कैसे होता है, ठीक है। In later chapter you will learn about, हम लोग पढ़ चुके हैं कि फूड का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन, जो इंटेस्टाइन होता है उसमें हम लोग पढ़े थे कि फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं जिनका नाम होता है विली, और वो उसको एब्जॉर्ब करके ब्लड वेसल्स के थ्रू अलग अलग पार्ट्स में भेज देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग का चैप्टर होता है कंप्लीट। Thank you.